Hello friends, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने rpsc library की तैयारी करेंगे। और rpsc library में क्या है, आज आपका बहुत ही आसान सा टॉपिक है, यानी कि जो आपने पढ़ाई करी है उसी का आपका टॉपिक है, यानी कि library and information science science education in India. ठीक है, ये टॉपिक है आज का और ये टॉपिक सभी को क्या है एक तरह से पता होगा। देखो, सबसे पहली बात क्या कही है इस टॉपिक में, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा टॉपिक है। सबसे पहली बात है, आपने क्या कोर्स किया है, यानी कि आप किस फील्ड में हो, library के फील्ड में, यानी कि library के फील्ड में। और library के फील्ड में आप सभी को पता है कि library का कोर्स मैक्सिमम सारे कोर्स, चाहे वो मास्टर्स हो, चाहे वो डिप्लोमा हो, चाहे सर्टिफिकेट हो, वो क्या है, ज़्यादा डिप्लोमा, डिग्री एंड मास्टर्स हमारी एक साल की है। तो यानी कि हमारा जो कोर्सेज है जिसकी बदौलत क्या करते हैं हम library की फील्ड में आते हैं, वो क्या है आपका, एक तो होता है सी लीव, यानी कि सी लीव जैसे चल रहा है सर्टिफिकेट इन library science. फिर आता है डी एल आई एस जिसे कहते हैं डिप्लोमा इन library science. फिर आता है बैचलर इन library science. फिर आता है मास्टर्स इन library science. यानी कि ये हमारे क्या है, क्या है एजुकेशन के कोर्सेज हैं। यानी कि इंडिया में क्या है, library एंड इंफॉर्मेशन साइंस के एजुकेशन प्रोवाइडर के कोर्स हैं। ठीक है, और आज के टाइम पर अक्रॉस 300 टू 400 जो इंस्टीट्यूशन है वो क्या करा रहे हैं, एल आई एस कोर्स करा रहे हैं। क्या करा रहे हैं, एल आई एस कोर्सेज को करा रहे हैं। उसी के बारे में ये है आज का टॉपिक। ठीक है, तो सबसे पहली बात आती है कि यानी कि आपको एल आई एस यानी कि library and information science education India, यानी library and information science education जो कोर्सेज हैं, यानी कि library and information library and information science education in India, यानी कि library एंड इंफॉर्मेशन साइंस जैसे कि L I S, L I S is important for to all library student, यानी कि हर library स्टूडेंट के लिए या फिर हर व्यक्ति के लिए जो library के फील्ड में आना चाहता है, जो library के क्षेत्र में अपने नाम स्थापित करना चाहता है, जो library की क्या है एक तरह से जॉब करना चाहता है, या फिर library को अपने ज्ञान का यानी कि library में अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहता है, उसको क्या है इन कोर्सों में यानी कि C liv, D liv, B lib, M lib, यानी कि बी लिव और एम लिव तो आपको पता ही है बैचलर एंड मास्टर्स कोर्स है, और यही क्या होते हैं कोर्स को एक तरह से प्रोवाइड कराते हैं। इंडिया में, यानी कि इंडिया में आपको इंडिया में क्या है मैक्सिमम थ्री यानी कि थ्री हंड्रेड प्लस इंस्टीट्यूशन है जो क्या करते हैं आपको library science की क्या कराते हैं पढ़ाई। जैसे कि हम मोटे मोटे तौर पर लेके चलते हैं, आपका क्या है इग्नू यानी कि Indira Gandhi national open university, Vardhaman Mahavir university, Uttarakhand open university, Nalanda open university, ये सारी सारी मैं ओपन यूनिवर्सिटी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ से ज़्यादातर सारे बच्चे मैक्सिमम कोर्स कर रहे हैं। फिर आपकी आ गई उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन ओपन यूनिवर्सिटी, और क्या है दिल्ली यूनिवर्सिटी, और क्या है सी सी एस यू मेरठ, और आपकी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। फिर आपका आ जाएगा और कौन सी यूनिवर्सिटी है जो फेमस है, और अलीगढ़ और डी यू किस लिए फेमस है, किस लिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है आपके library के कोर्सेज शुरू है। पीएचडी पहली बार क्या है डीयू में, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सब चीज़ें क्या है, यानी एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया में क्या है library science का क्या योगदान है आपको पता होना चाहिए। क्यों पता होना चाहिए, ए एल यू यानी ए एल यू किस लिए फेमस है, ए एल यू आपको पता होना चाहिए। अब डी ली यानी कि अब छोटे से उससे लेके चलते हैं, यानी कि आपको टेन प्लस टू के बाद आप बच्चे ज़्यादातर क्या करते हैं सर्टिफिकेट इन library science करते हैं या फिर डिप्लोमा इन library science करते हैं, ये दो चीज़ें करते हैं, आपको सबको पता है। फिर क्या है, अगर आप ग्रेजुएशन कर लेते हो, यानी ग्रेजुएशन कर लेते हो, उसके बाद क्या करते हो बैचलर इन library science, और बैचलर इन library science के बाद क्या करते हो आप मास्टर्स इन library science, यानी कि मास्टर्स इन library science जो ज़्यादातर बच्चे करते हैं, यानी कि जूनियर लाइब्रेरियन के लिए, और आपके बहुत सारे फील्ड में बहुत सारी जगह क्या है एक साल यानी कि आपकी graduation with one year diploma in library science होना चाहिए है, या फिर आपका bachelor degree in library science होनी चाहिए। अगर आप क्या है मास्टर्स के फील्ड में यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर की तरफ जाना चाहते हो तो आपके पास एम लीव होनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये को ये बता रहा है library एंड इंफॉर्मेशन साइंस के बारे में बता रहा है, यानी कि जितने भी यानी मास्टर्स ऑफ library science क्या है जो आपका बैचलर इन library science, यानी कि जो ये एजुकेशन की यानी कि एजुकेशन इन इंडिया क्या है library science का, उसके बारे में बताता है। और एजुकेशन इन इंडिया के बारे में आपको पता ही भाई, जो एजुकेशन सिस्टम है यानी एजुकेशन सिस्टम library science का आया कब, उन्नीसवीं शताब्दी से, यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी में क्या है library science education in India एक तरह से उन्नीसवीं शताब्दी में है। फिर क्या है जो ड्यूरिंग यानी कि ड्यूरिंग इंडिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट के आफ्टर इंडिपेंडेंट और बिफोर इंडिपेंडेंट में आपको दो चीज़ों का नाम आपने फेमस आपको कहानी पता होंगी, यानी कि international federation of library association, यानी कि किसका, ये नाम आपने सुना है तो आपको पता भी है, international national federation federation of library library asso association, ठीक है, एंड इंस्टीट्यूशन। और क्या है इसके, क्या है और किसके बदौलत, और यूनेस्को। ये जो नाम है ये क्या है, इसने क्या करा है, library को और library को लाने का काम करा है और library को क्या है, एजुकेशन सिस्टम से जोड़ने का काम किया है आपके इंडिया में। क्या है, इंडिया में, यानी कि इंडिया में जो कार्य है, यानी कि इसने सबसे ज़्यादा काम किया है। फिर जो है यानी कि जो library प्रोग्राम में जो बात आती है, यानी कि राष्ट्रीय टंडन का जिसका मैंने नाम लिया था, यानी राष्ट्रीय टंडन जो इलाहाबाद है वो क्या है, डिस्टेंस एजुकेशन में एक तरह से library और ये सारी चीज़, डॉक्टरेट, ये सब चीज़ें आपको प्रोवाइड कराने का कार्य करती है। इसीलिए आपके लिए क्या है, इम्पोर्टेंट रखी गई है। राष्ट्रीय टंडन क्या है, आपने देखा होगा राष्ट्रीय टंडन का जब नाम आएगा तो आपने उसमें आपको क्या मिलेगा, diploma, sorry bachelor degree course भी मिल रहा है, उसमें क्या है आपको मास्टर डिग्री कोर्स भी मिल रहा है, उसमें क्या है आपका कौन सा, उसमें आपको आ, एक तरह से पीएचडी कोर्सेज मिले हैं। ये क्या इग्नू है, इग्नू भी आपके क्या करते हैं, यानी कि जो एड ये ओपन यूनिवर्सिटी मैंने आपको बताई थी, ये क्या करते हैं आपको क्या है library का कोर्स कराने की बात करते हैं। और एक तरह से यह चलन कब से आया है, यानी कि ये जो चलन आया है library के कोर्सेज का चलन आया है, सबसे ज़्यादा library के कोर्सेज का चलन आया था 1990 से लेकर जो हमारे लेटर 2010 यानी कि यहाँ तक का जो सफ़र था वो सबसे ज़्यादा सफ़र आया है। जैसे जैसे इसका यानी कि library का एक तरह से लोग बागों को पता चल रहा है और लोग बागों का मतलब कि आपके स्टूडेंट्सों को पता चल रहा है, उसके बाद ये सारी चीज़ें होनी शुरू हो गई। आप लोग जो स्टूडेंट हैं वो इस फील्ड में पीएचडी, एम एम फिल जब से बंद हुआ है, पीएचडी और एम लिव करने लगे हैं। क्योंकि देखिए जिस स्टूडेंट को जॉब चाहिए उसके हिसाब से भी, और जिस स्टूडेंट को ज्ञान का एक तरह से भंडारण के बीच में बैठ के ज्ञान प्राप्त करना है उसके लिए library क्या है, library एक ऐसा फील्ड है जहाँ पर वह मुफ्त में ज्ञान प्राप्त कर सकता है और दूसरों को भी ज्ञान की प्राप्ति करा सकता है। और library क्या है, library के यानी कि आपने एक वर्ड सुना होगा जो लाइब्रेरियन होता है, यानी कि लाइब्रेरियन की कोई क्या है, कोई कैटेगरी नहीं होती। कैटेगरी इन मीन्स मतलब कि वो क्लर्क भी है, वो टीचर भी है, वो मैनेजमेंट का, का मेंबर भी है। और जैसे आपका मान के चलते हैं, आप जैसे साइंस का टीचर है तो साइंस का टीचर ही है, लैब अटेंडेंट नहीं है, लैब अटेंडेंट अलग है। अब क्या है library के ये इसमें फील्ड में क्या है, वो कलर का काम भी करेगा क्योंकि उसे कंप्यूटर आता है, यानी एंट्री भी करना जानता है, टीचर है वो पढ़ाना भी जानता है, वो मैनेजमेंट का काम भी करना चाहता है, यानी ओवरऑल library का वो पूरा का पूरा चीज़ों की, यानी कि हर वो टास्क कर सकता है जो क्या है, और इसकी कोई कैटेगरी नहीं है। तो ये क्या है, एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया में सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एक तो कोर्सेज़ के बारे में पता होना चाहिए, फिर आपका क्या है कि ये कैसे कैसे आए ये पता होना चाहिए। देखो डीयू में जो है पीएचडी और आपको ये आपको एम फिल वाला कहानी आपको पता है, ठीक है, एमली वाली कहानी भी पता है, ए एल यू वाली कहानी आपको सबको पता है, ए एल यू वाली कहानी। तो यानी कि सीधे सीधे जब पोस्ट इंडिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट की बात है तो पोस्ट इंडिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट में क्या है, और इस यानी कि library कोर्स को सबसे ज़्यादा जो एक तरह से विकास करने का काम किया है वो हमारी की सारी की सारी कौन सी है, ओपन यूनिवर्सिटी, यानी कि हमारी क्या है, ओपन यूनिवर्सिटियों ने किसका विकास करने का काम किया है एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है। तो ये था आपका छोटा टॉपिक, यानी कि जो हमने पुस्तकालय विज्ञान को हमने पढ़ा है, जो क्या है एक तरह से पुस्तकालय विज्ञान का विकास करने का जो श्रेय माना जाता है, और एक तरह से जो चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.